O G one seventy six chapter number two unit number two रहेगा, औपचारिकतावाद और तात्विकतावाद। ठीक है, ये दोनों चीज़ों को हमें देखना है। बेसिक यही इसमें रहेगा, औपचारिकतावाद क्या होता है, तात्विकतावाद क्या होता है, ये दो दोनों चीज़ें रहेंगी। इसमें इंपॉर्टेंट क्या है जो आपके लिए करके जाना एग्जाम के लिए, तो टू टू पॉइंट टू है जो, ठीक है, आर्थिक नृविज्ञान समाजशास्त्र विचारधारा, यानी ये बेसिक तौर पे अगर मैं बात करूं तो ये थ्योरी को बेस करेगा, ठीक है, यानी अगर मैं बात करूं तो आर्थिक नृवंश विज्ञान पर या औपचारिकतावाद एक प्रकार की थ्योरी है, ठीक है। अगर हम बात करें कि सोशोलॉजी में जो थिंकर हैं, ठीक है, उनकी थिंकिंग के अकॉर्डिंग और थ्योरी थ्योरेटिकल है, ठीक है, तो इसमें थ्योरी बेस पर क्वेश्चन हर बार कई बार आते भी हैं, इसमें आपको देखने को भी मिलेगा, ठीक है। तो चलिए इसमें 2.2 रहेगा और इसमें दूसरा जो रहेगा 2.3 का, भारत में दान धर्म या मरसले मौसम द्वारा उपहार दान आदान प्रदान का एक अध्ययन, यानी भारत में जो आ, उपहारों का जो आदान प्रदान किया जाता है, आपको पता होगा ना, जैसे हमारे देश में का तो भाई हर त्यौहार में गिफ्ट दिए जाते हैं, गिफ्ट लिए जाते हैं, त्योहारों का जो आदान प्रदान था इसका उसने क्या की थी, उसकी आलोचना की थी। तो ये दो चीज़ें थी, औपचारिकतावाद, तात्विकतावाद और भारत में दान धर्म क्या है। आपने पता होगा ना कि हमारे रिलीजन में जो धर्म में क्या है कि दान बहुत होता है, लड़का हो गया पंडित जी को दान दिया जा रहा है, कोई घर का मर गया उसमें भी दान हो रहा है, शादी हो रहा है उसमें भी दान, नहीं हमारे धर्म में दान बहुत ज़्यादा ना, ले आदान प्रदान की चीज़ें बहुत ज़्यादा हैं। तो ये दोनों चीज़ों को, यानी बेसिक तीन चीज़ें, औपचारिकतावाद इंपॉर्टेंट है, इसको बेसिक जरूर करके जाना आ सकता है एग्जाम में। तात्विकतावाद है, दो शब्द हो गए, और एक है भारत में दान में, यानी हमारे धन धर्म में जो दान वान बहुत ज़्यादा दिया जाता है, ये तीन बेसिक चीज़ें हैं, ये तीन इस चैप्टर में देखेंगे, ठीक है। आगे देखिएगा, इसमें सबसे पहले हम चलते हैं 2.2 को ओपन कीजिएगा, ठीक है। क्या आर्थिक नृविज्ञान समाज शास्त्र विचारधाराएं, तो इसमें हमें दो चीज़, औपचारिकतावाद तथा तात्विकतावाद, ये दोनों आर्थिक नृविज्ञान की दो विचारधाराएं, यानी कह सकते हैं कि आर्थिक विज्ञान की कह सकते हो दो विचारधारा है, ठीक है, कॉन्सेप्ट है, ठीक है। यानी औपचारिकतावाद और तात्विकतावाद दोनों क्या है, आर्थिक नृविज्ञान की दो विचारधारा हैं, दो कंसेप्ट हैं। 1950 के मध्य तक इन दोनों धाराओं के अस्तित्व सामने आए थे, यानी 1950 में ये दोनों कंसेप्ट या विचारधारा सामने आई, ठीक है। औपचारिकतावाद तथा तात्विकतावाद के बीच अंतर की स्थापना हंगरी के आर्थिक एवं इतिहास मार्मिक कार्ल पोलनियन ने किया था। इससे पहले जर्मन के समाजशास्त्री मैक्स वेबर औपचारिकता तथा तात्विकता की तर्कसंगत पर सवाल उठा चुके थे, ठीक है। कार्ल ने तर्क दिया कि अर्थ अर्थव्यवस्था की व्याख्या दो शब्दावलियों के माध्यम से की जाती है, एक है औपचारिकता, दूसरा है तात्विकता। यानी अर्थव्यवस्था को उन्होंने दो विचारधाराओं के बीच में देखा था, एक भैया औपचारिकता, दूसरी है तात्विकता।
ठीक है, इस विश्लेषण के इस विश्लेषण से आर्थिक नृविज्ञान और समाजशास्त्र में दो विचारधाराओं का जन्म हुआ। ये विचारधाराएँ तात्विक और औपचारिक कहलाई। इनका अस्तित्व दो पद्धतियों परक विचारधाराओं, यानी इन पर इनका जो अस्तित्व है वो विवाद के आधार पर हुआ है। औपचारिकतावाद निगमनात्मक और अनुभवात्मक सोच पर है। निगमनात्मक और अनुमान, निगमनात्मक का मतलब ऊपर से नीचे तक चलती है, ठीक है, जो सोच है, और अनुभव की सोच पर आधारित है, जबकि तात्विकता वर्णात्मक तथा अनुभवात्मक सोच पर आधारित है। औपचारिकतावाद का मूल बहुसंख्यक लोगों की आर्थिक तर्क संगत पर विचार पर, यानी जो औपचारिकतावाद है वो बहुसंख्यक लोगों की बात करता है, या जो जो समुदाय बड़ी संख्या में है, ठीक है, उसकी बात करता है, और आर्थिक तर्क संगतता के विचार पर आधारित है। जबकि तात्विकतावाद के बारे में कौल सहित अनेक विचारकों का मत है कि अर्थव्यवस्था समाज और संस्कृति, यानी करें कि जो अर्थव्यवस्था है वह समाज और संस्कृति पर आ, कह सकते हैं जो हमारा समाज जो संस्कृति है उसके आ, पर आधारित होती है। पोलिनी पोलिनियन के विचारों ने आर्थिक नृविज्ञान की नई विचारधारा को जन्म दिया, जिसे उपसद्धांतवादी या उन्मुख कहा जाता है। इस विचार के समर्थक में अगर हम देखें तो कई सारे जो अगर देखो कि कई सारे थिंकर हैं, इस सारे थिंकरों ने इसका विचार किया है। देखो औपचारिकतावाद का मतलब होता है कि एक प्रकार की जैसे फॉर्मेलिटी हम जिसे बोलते हैं, ठीक है भाई, औपचारिकता बेस पर या फॉर्मेलिटी वह हम करते हैं ना, तो उसी प्रकार से औपचारिकतावाद को यहाँ पर देखा जा रहा है। तो सबसे पहले इसमें जो मैंने आपको बोला था क्या है, औपचारिकतावाद। देखो औपचारिकतावाद पूंजीवादी अर्थव्यवस्था के सिद्धांत से जुड़ा है, यानी कह रहे हैं कि जो औपचारिकतावाद है वो पूंजीवाद को फॉलो करता है, ठीक है, पूंजीवाद के ज़्यादा समर्थन में है, ठीक है। इसमें कुछ नोट कर लेना, जैसे पॉइंट है, औपचारिकतावाद अर्थव्यवस्था के सिद्धांत यानी पूंजीवादी अर्थव्यवस्था को से जुड़ा है, जो स्पष्ट रूप से पूर्व क्या करें हैं, जो स्पष्ट रूप से पूंजीवादी अर्थव्यवस्था से बिल्कुल अलग है।
जी सर।
इसका अर्थ यह है कि पूंजीवादी अर्थव्यवस्था के सिद्धांत सार्वभौमिक रूप में स्वीकार किए गए। कह रहे हैं कि जो पूंजीवादी अर्थव्यवस्था है इसको कह सकते हो कि सार्वभौमिक यानी सबने इसको एक्सेप्ट कर लिया है। इसके कारण गैर औद्योगिक अर्थव्यवस्था बाजार अर्थव्यवस्था के सिद्धांत के अधीन आ जाती हैं। औपचारिकतावादी सिद्धांतकार यह तर्क देते हैं, यहाँ से लिखना, औपचारिकतावादी सिद्धांतकार यह तर्क देते हैं कि नवशास्त्रीय अर्थशास्त्र सिद्धांत के औपचारिक नियम मुख्य रूप से पूंजीवादी बाजार से पूंजीवादी जो बाजार है उससे जुड़े समाज के अध्ययन के लिए किए। क्या करें, आ, क्या करें यहाँ से देखना, जहाँ से मैंने बोला था, आ, ठीक है, जिसके कारण गैर जो औपचारिकतावादी बाजार है वो कहता है कि कहता है नौ नौ, ठीक है, यहाँ से नौ शास्त्र, नौ शास्त्रीय आर्थिक सिद्धांत के औपचारिक यानी कहते हैं पूंजीवादी बाजार से समाज के अध्ययन।
औपचारिकतावादी सिद्धांत का तर्क देते बस।
नहीं कह रहे हैं कि जो अगर हम समाज का अध्ययन करते हैं तो हम पूंजीवादी बाजार को देख करके कर रहे हैं या उसके। इन्होंने गैर पूंजीवादी अर्थव्यवस्था की प्रकृति और उसकी गतिशीलता की व्याख्या करने के लिए, नहीं जो गैर पूंजीवादी अर्थव्यवस्था है वो कैसे चल रही, कैसे नहीं चल रही, कितनी गतिशील है, उसकी गतिशीलता की व्याख्या करने के लिए इस्तेमाल किया है। उदाहरण के लिए प्रसिद्ध औपचारिकतावादी अमेरिकन अगर बात करें जो इन्होंने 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 जो अपनी पुस्तक लिखी द औपचारिकता अमेरिकन नृविज्ञानी जो इन्होंने लिखी थी, इस बुक में कैसे इस, इन्होंने दृष्टिकोण दिया है, ठीक है। और ये कहते हैं अलग, जैसे क्या इन्होंने बोला क्या किया है, वीरपन और बहुमुखता का अस्तित्व सार्वत्रिक रूप से स्वीकार किया गया है। अलग अलग उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए हर जगह यह दोनों ही माध्यम में प्रयोग लाए जाते हैं। नीचे औपचारिकतावादी विशेषता की व्याख्या। देखो औपचारिकतावादी का मतलब बेसिकली ये होता है, ठीक है, ये कह रहे हैं कि जो समाज है वह पूंजीवादी है, ठीक है, पूंजीवादी है। दूसरा क्या कर रहे हैं, बाजार अर्थव्यवस्था के सिद्धांत के अधीन है, यानी जैसे मार्केट है या हमारा जैसे बाजार चलता है उसके अकॉर्डिंग ये काम कर रहा है, ठीक है, या उसके अनुरूप है। और गैर पूंजीवादी जो प्रकृति है उसकी गतिशीलता की क्या करता है, व्याख्या करता है, ठीक है। इसी को क्या बोला जाता है, औपचारिकतावादी। इसमें एक चीज और इन्होंने बोला है, पूर्व औद्योगिक और औद्योगिक करते हैं। कह रहे हैं कि जब औद्योगिकरण नहीं हुआ था, ठीक, इंडस्ट्रियलाइजेशन नहीं हुआ था, उससे पहले कैसे चीज़ें थी। कोल ने अपनी पुस्तक, प्रभावशाली पुस्तक में लिखा है कि ऐसे सिद्धांत मापदंडों की उत्पत्ति यूरोप में पूर्व औद्योगिक दुनिया के औद्योगिक दुनिया में बदल जाने के कारण। करें जब देखो जब इंडस्ट्री आई तो औपचारिकतावादी कह सकते दुनिया पूरी तरीके से बदल गई। औद्योगिक क्रांति के कारण उत्पादन के तरीके और विचारों की विचारधाराओं के सामाजिक एवं आर्थिक नीतियों में भारी बदलाव। करें कि जब इंडस्ट्री लगी, जब उद्योग लगे, यानी जब यूरोप में औद्योगिकरण हुआ था और औद्योगिकरण होने से कह सकते हो कि उत्पादन की प्रक्रिया, ठीक है भाई, प्रोडक्शन जो होता था उत्पादन की प्रक्रिया का तरीका बदल गया, विचारधारा बदल गई, ठीक है, सामाजिक और आर्थिक नीतियों में भारी बदलाव आया। अपनी पुस्तक द ग्रेट ट्रांसफॉर्मेशन में कॉल ने, ने जो 19वीं सदी के, ठीक है, 19वीं सदी के आरंभिक दौर में ब्रिटेन तथा शेष औद्योगिक जगत में बाजारवादी, बाजारवादी अर्थव्यवस्था के परिणाम का विश्लेषण किया। देखो यहाँ पर हम बेसिक बात कर रहे हैं कि अर्थव्यवस्था को लेकर के बात कर रहे हैं कि जब पूरे यूरोप में औद्योगिकरण हुआ था, ठीक है, और उसके बाद क्या हुआ था, एक प्रकार की अर्थव्यवस्था बदल गई थी। उनके अनुसार बाजारवादी, बाजारवादी पूंजी ने सभी उत्पादों और सेवाओं को एकल स्तरीय यानी पैसे के इर्द गिर्द वस्तुकृत और व्यवसायीकृत कर दिया। नहीं, जब पूंजीवादी अर्थव्यवस्था आई थी या पूंजीवादी जब आई थी उसके बाद क्या था कि जो पू-, पूरी जो सेवा थी या सभी उत्पाद थे वह पैसे के इर्द गिर्द घूमने लगे।
जबकि पूर्व पूंजीवादी अर्थव्यवस्था धन केंद्रित तथा वस्तु केंद्रित का अस्तित्व नहीं था, बल्कि पूरी अर्थव्यवस्था सामाजिक संबंधों पर आधारित थी। क्या कह रहे हैं कि भैया जब आ, जब पूंजीवाद नहीं आया था, जब औद्योगिक क्रांति नहीं हुई थी, तो जो खरीद फरोख्त होती थी, जो समाज का लेन देन होता था, वह सामाजिक आधार पर होता था। ध्यान रखना जो मैं बोला हूँ, कैसे होता था, सामाजिक संबंधों पर होता था। कह रहे हैं ना, सामाजिक संबंधों पर आधारित था इस, ठीक है। लेकिन कह रहे हैं कि जब इंडस्ट्रियलाइजेशन हो गया, औद्योगिकरण हो गया, इंडस्ट्री लग गई, उद्योग धंधे लग गए, तो जो अर्थव्यवस्था थी कह सकते हो वो पैसे के इर्द गिर्द क्या हो गया, घूमने लग गया, ठीक है। इसका अर्थ यह नहीं है कि पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में बाजार नहीं थे। पूर्व पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में बाजार थे, परंतु अर्थव्यवस्था बाजार के नियमों से करके जब पूंजीवादी अर्थव्यवस्था नहीं थी उस टाइम भी बाजार थे, लेकिन जो नियम थे वह बाजार अर्थव्यवस्था के नियम से संचालित नहीं थे, परंतु आपूर्ति का दबाव नहीं था। इस्तेमाल किए जाने वाली चीज़ों के अलावा बाजार पूंजीवादी श्रमिकों का भी वस्तुकरण कर देता है। लेन के अनुसार पूंजीवादी लाभ लाभ का कद तो बढ़ बढ़ा देता है और बाजार समाज और जीवन मूल्यों पर हावी रहता है। करे कि जब से मार्केट आया है, जब से पूंजीवाद आया है, जब से उद्योग लग गए हैं, तब तक व्यक्ति का मूल्य घट गया है, वस्तुओं का जो मूल्य है वो बढ़ गया है। यानी सामाजिक संबंध, जो सामाजिक संबंध होते हैं, सामाजिक संबंध उतने ज़्यादा बेहतर नहीं या सामाजिक संबंधों के आधार पर हम चीज़ों को नहीं देख रहे हैं, बल्कि मूल्यों के आधार पर चीज़ों को सम, ये देखा जा रहा है या उसका हावी हो गया है, मूल्य हावी हर चीज़ का। जमीन तथा श्रम वस्तुकरण करते हुए हर चीज़ बेची और खरीद करके आज के समय में हर चीज़ बेची और खरीदी जा रही है। जमीन भी लोग बेच रहे हैं और श्रम को भी बेचा और खरीदा जा रहा है, ठीक है। अनु आ, उनके अगर काल के अनुसार देखें तो बाजार आधारित अर्थव्यवस्था एक ऐसी अर्थव्यवस्था है जो केवल और केवल बाजार आधारित अर्थव्यवस्था और श्रम बाजार पूंजीवाद की नौकरी हो जाती है और वह व्यवस्था को एक ऐसा हिस्सा बनाकर बनाकर बनकर रह जाती है या बनाकर बनकर रह जाती है जो पूंजीवादी को सहज स्वीकार करने में साबित करने में लगती है। देखो यहाँ कह रहे हैं कि ध्यान सुना, देखो पहले जो था इंडस्ट्री नहीं थी, कंपनी नहीं थी, जो बाजार चलता था, जो मार्केट चलता था, मार्केट बाजार फिर भी थे, लेकिन वहाँ पर जो चीज़ों की खरीद फरोख्त होती थी, जो मार्केट चलता था, वह सामाजिक संबंधों पर आधारित था, ठीक है। यानी सामाजिक संबंध बाजार थे, लेकिन जो नियम जो चलते थे बाजार के वो अर्थव्यवस्था के आधार पे नहीं थे। लेकिन जब से इंडस्ट्री आ गई, कंपनी लग गई और औद्योगिकरण हो गया है, पूंजीवाद आ गया है, तब से जो अर्थव्यवस्था है कह सकते हो या जो बाजार है वह सिर्फ किसके पैसे के इर्द गिर्द या पूंजी के इर्द गिर्द क्या हो रहा है, घूम रहा है, ठीक है।
अब जैसे इन्होंने बोला है कौल तथा स्व स्वनियंत्रित बाजार, ठीक है। पोलिनियन का तर्क है कि 19वीं शताब्दी के औद्योगिक क्रांति ने ऐसे विचारकों को जन्म दिया जिन्होंने बाजार उदारवाद का विकास किया, यानी बाजार का उदारवाद का विकास हुआ, ठीक है। इस विश्वास के साथ कि सभी अर्थव्यवस्था स्वनियंत्रित बाजारों के अधीन होगी, यानी बाजार खुद ही नियंत्रित होगा, यानी उसको किसी की जरूरत नहीं, यानी ऑटो खुद ही कंट्रोल करेगा। उदाहरण के लिए एडम स्मिथ ने शास्त्रीय राजनीतिक अर्थव्यवस्था का जनक माना जाता है, यानी किसको? शास्त्रीय, इसको एडम स्मिथ को, ठीक है। उन्होंने यह प्रतिपादित किया या प्रतिपादित यानी उन्होंने बताया या उन्होंने साबित किया, ठीक है। बाजार को नियंत्रित करने में मांग और पूर्ति के नियम अदृश्य हाथों की तरह काम करेंगे। दुनिया की कार्यशाला में ब्रिटेन का नेतृत्व होने के कारण साथ साथ स्वनियंत्रित बाजार और स्वतंत्र बाजार, बाजारों की परिकल्पना विश्व अर्थव्यवस्था का प्रमुख सिद्धांत बन गई है, ठीक है। यानी कह सकते हैं जो बाजार हैं वो स्वनियंत्रित है, यानी उसको कोई कंट्रोल नहीं कर रहा, बाजार बाजार के अकॉर्डिंग ही चलेगा, ठीक है, उसको आप कंट्रोल नहीं कर सकते हैं, ठीक है। स्वनियंत्रित बाजारों के केंद्रीय सिद्धांत को नकार दी, नकार दिया गया था और उनका तर्क था कि स्वनियंत्रित बाजारों की परिकल्पना जमीनी नहीं है, बल्कि इसमें अंदरूनी घटनाओं को संयमित रखने की क्षमता का अभाव है तथा सरकारी हस्तक्षेप को अनिवार्यता की संभावना निहित है। स्वतंत्र तथा स्वचालित बाजार की बातें इसलिए चर्चा में है क्योंकि पूंजीवादी इसमें निहित स्वार्थ है। यानी कहते हैं कि जो मार्केट है वह सरकार के कंट्रोल में हो, गवर्नमेंट के कंट्रोल में, प्राइवेट सेक्टरों के हाथ में ना चला जाए। ये बाजार ये नहीं हो भाई मार्केट में जो चीज़ बिक रही हो वो बाजार वाले लोग फिक्स करें, फलाने टाइम में रेट में बिकेगी, फलाने रेट में बिकेगी। यानी कह सकते हैं कि जो बाजार है वो स्वनियंत्रित ना हो। देखो एडम स्मिथ और दुनिया भर के लोग ये मानते थे, जितने पूंजीवादी लोग हैं ये मानते हैं कि बाजार खुद अपनी चीज़ों को फिक्स करे। लेकिन कह सकते हैं जो सोशल सोशोलॉजी के जितने अगर हम उनकी बात करें, जितने भी या कह सकते हो कि दूसरे जो विचारधारा है जिनकी हम बात करते हैं, कार्ल मार्क्स की विचारधारा या उस साइड की जो विचारधारा वाले लोग हैं, ठीक है, उनका मानना था कि भाई सरकार कंट्रोल करे और चीज़ों को उनके पास होना चाहिए, ठीक है। इसकी को लेकर के सारा क्या मतभेद है, ठीक है, पूंजीवाद का जिस प्रकार के, ठीक है। स्वतंत्र या स्वचालित बाजारों की बात इसलिए चर्चा में थी क्योंकि पूंजीवादी इसमें उनका स्वार्थ था। स्वतंत्र और स्वचालित या आत्मनिर्भर बाजार का मतलब है बाजार व्यवस्था में पूंजीवाद का पूरा पूरा दखल होना, लेकिन मार्केट में एक प्रकार से किसका दखल होना, पूंजीवाद का दखल होना, ठीक है। इस तरह बाजारों को स्वतंत्र अस्तित्व का मिथक ही खत्म हो जाता। यही तो औपचारिक अर्थव्यवस्था का प्रमुख विचार था, ठीक है। औपचारिक अर्थव्यवस्था का जिस विचार के रूप में ये यहाँ पर बता रहे हैं या कहा जा रहा है, ठीक है। देखो औपचारिकता औपचारिक अर्थव्यवस्था या पूंजी अर्थव्यवस्था जो स्वनियंत्रित तंत्र की बात करती है, वह इस बात की समर्थक है कि मनुष्य के व्यवहार के केंद्र में अधिक से अधिक मुनाफा कमाना होता है। करेंगे पूंजीवाद जो होता है ना, वो कहता कि भाई जो मनुष्य है वो ज़्यादा से ज़्यादा मुनाफा कमाना चाहता है। पूंजीवाद तो ये भाई ना कि जो इंसान है, कोई भी अगर व्यक्ति अगर मनुष्य है, वो ज़्यादा से ज़्यादा केंद्र में क्या, पूंजीवाद तो यही ना भाई ज़्यादा से ज़्यादा मुनाफा कमाए, इंडस्ट्रियल का मुनाफा कमाए, बाजार मुनाफा कमाए, वो मुनाफे पर ज़्यादा ध्यान देते हैं। इससे स्वार्थ आधारित संबंध और आर्थिक समर्थ केंद्रित संबंध कहा जाएगा, यानी वो लोग अपने स्वार्थ पर कर रहे हैं। इसके लिए व्यक्ति या दुर्लभ आर्थिक समर्थ को चुन, चुनना है कि या पसंदीदा आर्थिक समर्थ को चयन के आधार से बनाने वाले नियमों को तर्कसंगत कहा जाता है, जो औपचारिक अर्थव्यवस्था का एक प्रमुख पहलू है। औपचारिक अर्थव्यवस्था में तर्कसंगत कार्य आपको रुचि के अनुसार आपका फैसला माना जाता है। साध्य ही साधन ही साध्य तक ले जाते हैं, चाहे प्रकृति के नियमों की गुणवत्ता के कारण कार्य और नियमों की गुणवत्ता का कारण बने। अर्थव्यवस्था का यह औपचारिक औपचारिक अर्थ आर्थिक समर्थ केंद्रित संबंध तथा तर्क संगत संगत विशेषता से लिया गया है। आर्थिक तथा आर्थिकीकरण जैसे शब्दों से यह अर्थ ध्वनित होता है। यह चयन की स्वतंत्रता का प्रतीक है। ठीक है, देखो कह रहे हैं कि जो मार्केट है, ठीक है, आपने कई बार इस बात को सुना, भाई मार्केट खुद मुनाफा कमाना चाहता है, ज़्यादा से ज़्यादा मुनाफा कमाना चाहता है, ये पूंजीवाद का मुख्य उद्देश्य है। ठीक है, ये पूंजीवाद का मुख्य उद्देश्य है, वो व्यक्ति की बात नहीं करता है बल्कि बाजार है, बाजार को ज़्यादा से ज़्यादा लाभ मिले, यह औपचारिक औपचारिक अर्थव्यवस्था की बात करता है। ठीक है, लेकिन अगर बात करें ये पूंजीवादी जो अर्थव्यवस्था थी उसकी करता था। ठीक है, लेकिन अगर हम बात करें जो औपचारिक अर्थव्यवस्था है वो एक प्रकार से कहती कि भाई जो चीज़ हो व्यक्तियों के आधार पे हो या उनके खुला छूट ना मिले या सरकार का कंट्रोल हो, ठीक है, इस प्रकार की जो पुरानी हमारी देखो मार्केट की जो, देखो जब औद्योगिकरण नहीं हुआ था तब मार्केट जो चलता था, बाजार जो चलता था दूसरे नियमों पर चलता था। ठीक है, लेकिन अब जो बाजार चलता है उसको बाजार को कौन कंट्रोल कर रहा है, भाई जो कंपनी लगाए है, जो फैक्ट्री लगाए है, जो मिल जो मिल लगाए है, वो वही तो कंट्रोल कर रहे हैं, इसी को तो बोलते हैं पूंजीवाद। ठीक है, तुमने कंपनी लगाई, तुमने प्रोडक्ट बनाया, फलाना सामान कितने में बिकेगा, तुम ही बता रहे हो इतने में जाएगा मेरा सामान, मैं इतने में बेचूंगा, इसी को बोलते हैं पूंजीवाद। यानी क्या है, व्यक्ति मुनाफा ज़्यादा कमा रहा है, ठीक है, या स्वतंत्र कह सकते हैं, पूंजीवादी इसी को बोला जाता है, मुनाफे पर ज़्यादा ध्यान है। और जो अगर बात करूँ जैसे कार्ल मार्क्स हैं या इनको हम जो बोलते हैं इसकी जो थ्योरी के जितने लोग हैं वो कहते थे कि सरकार का कंट्रोल होना चाहिए, एक प्रकार से चीज़ें गवर्नमेंट ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों को करे। ठीक है, गवर्नमेंट इसलिए करे ताकि जो गरीब व्यक्ति है, जो गरीब इंसान है, उसको भी चीज़ें मिल सके, ताकि सबके लिए बात हो। लेकिन आपको पता होगा जो अमेरिका की थिंकिंग है या जो ज़्यादातर लोगों की पूंजीवादी अर्थव्यवस्था थी कि हम मार्केट को मुनाफेदार बना सकें, ठीक है, यही पूंजीवाद है, ठीक है, उसी को लेकर के यहाँ पर सारा क्या डिबेट है। और आप हर चाहे पॉलिटिकल साइंस में जाओगे, चाहे हिस्ट्री में जाओगे, सोशोलॉजी में भी यह बड़ा डिबेट हमेशा रहा कि भाई पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में चाहिए या दूसरी अर्थव्यवस्था, मार्क्सवादी, जिसे मार्क्स, कार्ल मार्क्स की जो थ्योरी है मार्क्सनिज्म की, वो वहीं पर बात कर रहे हैं कि भाई जब कंपनी नहीं थी, इंडस्ट्री नहीं थी, तब लोग सामाजिक संबंधों के आधार पे, भैया तुम हमारे जानकार हो, तुम इतने में सामान ले जाओ, संबंध, सामाजिक संबंधों के आधार पे मार्केट में जो वस्तु का दाम होता था वो फिक्स होता था, ठीक है, पहले जब कंपनी वंपनी नहीं थी। लेकिन जब पूरे यूरोप में औद्योगिकरण हुआ तब जो किसी वस्तु का दाम फिक्स होता है वह कैसे फिक्स होता है, वह मूल्य के आधार पे फिक्स होता है, मूल्य केंद्रित हो गया, पैसा सब कुछ है, संबंध कुछ नहीं है, रिलेशन कुछ नहीं है, ठीक है। आप इस बात को समझ रहे होंगे ना, वही चीज़ें यहाँ पर बताई जा रही हैं, वो चीज़ें वही चीज़ें ये कह रहे हैं, ठीक है, वही चीज़ों को इन्होंने डीप में भी विस्तार से वही लिख रहे हैं और यही चीज़ें इन्होंने बता रखी हैं, ठीक है। इसके बाद जैसे ये औपचारिकतावाद यही था, ठीक है। अब हम देखेंगे तात्विकतावाद। देखिए पो, पोलानी कहता है कि आर्थिक तर्कसंगतता की अवधारणा एक अति विशिष्ट ऐतिहासिक संरचना है जो बाजारवादी समाज पर मुख्य रूप से लागू होती है। इस विचार का जन्म पूर्व आधुनिक काल में पश्चिमी यूरोप में, यानी तात्विकतावाद जो है इसका जन्म क्या होता, आधुनिक जो पूर्वी यूरोप हुआ था वहाँ पर हुआ था। इस प्रकार पोलानी उसे सामाजिक रूप से प्रोत्साहित व्यवहार मानता है, एक ऐसा व्यवहार जिसमें परिवार, कुल, गांव आदि के हित निहित हैं। यानी तात्विकतावाद में क्या कह रहा है कि सबके जो हित हैं भैया निहित हैं, यहाँ कोई अपना स्वार्थ पर केंद्रित व्यवहार नहीं है, यानी स्वार्थ के आधार पर व्यवहार नहीं हो रहा, जो मनुष्य का स्वाभाविक रूप में पाया जाता है। तर्क संगत निजी स्वार्थ अति विशिष्ट समाज की विशेषता है जिसे बाजार मूलक समाज का, यानी यहाँ का जो बाजार है वो समाज पर केंद्रित है, यानी बाजार मुनाफा कमा कमाने की बात नहीं करता है, बल्कि परिवार हो, गांव है, कुल है, इन चीज़ों यानी स्वार्थ को छेड़ करके बल्कि मनुष्य के स्वभाव के रूप में पाया जाता है। आर्थिक तर्क संगतता के स्थान पर तथा बाजार प्रक्रिया में जो पूर्व बाजार अर्थव्यवस्था को व्यवस्थित रूप दे रहा है के स्थान पर पोलानी का यह तर्क देता है कि संगठन की सहचार्य पद्धति पारंपरिक समाजों की श्रेणी में मौजूद है। पोलानी विश्वास दिलाता है कि इतिहास और मानव जाति विज्ञान मौलिक अर्थशास्त्र और सामाजिक संस्थानों की विविध कोष प्रदान करते हैं। बाजार से जुड़े संस्थान ऐतिहासिक रूप से विशिष्ट हैं और वे अपने आप में देश और काल की संबंधी पर्याप्त विशेषताएं समेटे हुए हैं। बाजार, कारीगरी, शिल्प, वस्तुएं व बाजार के लिए उत्पादन ऐसी गतिविधियां हैं जिनके बड़े प्राचीन मानव समाज में मौजूद हैं। इस प्रकार वह आर्थिक आदान प्रदान का उल्लेख कर सकते हैं कि सामान्य मानवीय व्यवहार में अंतरक्रिया को बार बार दिखाई पड़ते हैं। इसलिए बाजार की ऐसी विशेष ऐतिहासिक सृष्टि नहीं है जैसा पोलनी बताता। फिर भी बाजार कोई ऐसी विशेष ऐतिहासिक सृष्टि नहीं है। फिर भी बाजार संस्था जैसे कि मार्क्स और वेबर दोनों कहते हैं, यानी मार्क्स और वेबर के बाजार एक प्रकार की क्या भाई संस्था है, उपयोगिता के इर्द गिर्द विकसित हुई है। लेकिन बाजार जो है उपयोगिता की बात करता है, ठीक है, नहीं एक प्रकार से लाभ की बात करेगा, बाजार एक प्रकार से लाभ की बात करेगा या लाभ के इर्द गिर्द क्या होता है वह घूमेगा। अधिकतर मानव मौलिक अभिप्रेरक निजी रुचियों की तर्क संगतता पर आधारित हैं। इसके ठीक विपरीत पोलिनी कहता है कि व्यक्तियों का सामाजिक मनोविज्ञान अपने आप में एक विशिष्ट ऐतिहासिक उत्पत्ति है, यह मनुष्य की प्रकृति को सदा बना रहने वाली विशेषता नहीं। वास्तव में पोलिनी एक कदम और आगे बढ़ जाता है और तर्क देता है कि मनुष्यों के व्यवहार का व्यवहार का प्रभाव प्रभावित करने में सामाजिक अभिप्रेरक निजी रुचियों को तर्क संगतता की तुलना में अधिक मौलिक होते हैं। अपनी तात्विकतावादी अर्थव्यवस्था के समर्थन में अंतर्निहितार्थ के धारणा का इस्तेमाल करता है। उसके अनुसार अंतर्निहितार्थ का सामाजिक विचार में प्रमुख योगदान होता है। उसकी आसक्ति की अवधारणा पूंजीवादी अर्थव्यवस्था की कटु आलोचना करती है, जो कि समाज और अर्थव्यवस्था को दो अलग अलग क्षेत्र मानती है, जिनका एक दूसरे से कोई संबंध नहीं होता है। पोलनी इस बात पर जोर देता है कि आधुनिक आर्थिक विचार और पूरी परंपरा अथवा औपचारिक अर्थव्यवस्था बाजार पर आधारित है, जो मांग और आपूर्ति पर आधारित मूल्य तंत्र पर चलती है। जब अर्थशास्त्री यह स्वीकार करते हैं कि कभी-कभी बाजार प्रणाली के बाजार में घाटे में चले जाने की स्थिति में सरकार से सहायता की आवश्यकता पड़ जाती है, तो इस अर्थव्यवस्था में भी एकीकृत बाजार की अर्थव्यवस्था की संतुलन बाजार प्रणाली पर निर्भर होते हैं। तो क्या कह रहे हैं कि बाजार जो है वो क्या कह रहे हैं कि मुनाफे का काम है और मुनाफे पर चलता है, ठीक है, वो सामाजिक संबंधों पर नहीं चलेगा। ये पोलनी इस बात को बार बार कह रहा है या बताने की या दिखाने की वह कोशिश करे भाई जो मार्केट है, जो बाजार है, वह लाभ पर चलेगा, लाभ के लिए किया जा रहा है और लाभ पर ही रहेगा, ठीक है। अपनी पुस्तक द ग्रेट इन्फॉर्मेशन में स्व नियंत्रित बाजार की व्याख्या करते समय पोलिनी कहता है कि कोई समाज किसी ना किसी प्रकार की अर्थव्यवस्था के आधार पर जीवित है, यानी कि कोई भी समाज होगा वो अर्थव्यवस्था पर ही जीवित रहेगा, सामाजिक यानी कोई भी होगा, परंतु अब पहले से ऐसी कोई अर्थव्यवस्था मौजूद नहीं जिसे बाजार द्वारा नियंत्रित, यानी अब कोई ऐसी अर्थव्यवस्था नहीं जिसे बाजार नियंत्रित किया हो। जब पूंजीवादी समाज का यह मानकर चलते हैं कि अर्थव्यवस्था बाजार द्वारा नियंत्रित है, यानी अर्थव्यवस्था क्या है, बाजार द्वारा नियंत्रित है। मानव अर्थव्यवस्था में आधुनिक दौर से पहले कभी ऐसा नहीं हुआ कि आदान प्रदान के मूल में लाभ अथवा प्राप्ति हो रहा हो। यदि बाजार नामक संस्था पाषाण युग के उत्तरार्ध में सामान्य चलन में था, परंतु इसकी भूमिका आर्थिक जीवन की घटनाक्रम में जा करेंगे। पहले बाजार करेंगे जो मार्केट है, मार्केट अर्थव्यवस्था का संचालन अभी भी नहीं कर रहा है और मार्केट ना अर्थव्यवस्था का संचालन आगे करेगा, ठीक है। इसको तात्विकतावाद में कह रहा है कि ऐसी कोई चीज़ नहीं है जो इसके कारण से हो रही है या हो सकती है, तो इसी को क्या बोलेगा, तात्विकता को लेकर के ये बताता है, ठीक है। इसी तात्विकतावाद के बारे में सारा बताएगा, ये बेसिक रहेगा। मैंने दो बोला, औपचारिकतावाद और तात्विकतावाद, ठीक है। एग्जाम में पूछा भी जा सकता है या आपसे आ सकता है कि भाई औपचारिकता और तात्विकतावाद की तुलना करो, या जैसे इन्होंने क्वेश्चन दे रखा है क्वेश्चन और कार्ल पोलनी के आर्थिक समाजशास्त्र पर किसका प्रभाव पड़ा, आर्थिक नृविज्ञान समाजशास्त्र से क्या अभिप्राय है, लगभग तीन इसमें क्वेश्चन जैसे दिए गए हैं। नेक्स्ट पार्ट है जो थोड़ा इसको देख लेना, ठीक है। क्या कह रहे हैं, भारत में धर्मदान क्या है भैया? भाई हमारे देश में क्या होता है, धर्म में बहुत ज़्यादा दान किया जाता है। आप सबको पता भी होगा कि देश में धर्म भाई भाई दान बहुत चलता है ना, ठीक है, हर कोई दान कर रहा है, ठीक है। तो धर्म दान क्या है, ये धर्म दान के बारे में यहाँ पर विस्तार से हम देखेंगे, ठीक है। पारस्परिकता तथा पुनर्वितरित की प्रक्रिया को बेहतर ढंग से समझने के लिए आइए कुछ उदाहरण पर विचार करें। मार्शले मॉस ने अपनी पुस्तक गिफ्ट एक्सचेंज में विधि पूंजी अर्थव्यवस्था समाजों समाजों का वर्णन किया, जिसमें बताया कि पारस्परिकता तथा पुनर्वितरित अर्थव्यवस्था के एकीकरण तथा प्रचलन की पूर्व व्यवस्था है, ठीक। उसने क्या बोला था, उसकी एक प्रकार से पूर्व व्यवस्था है, ठीक है। देखो उसने क्या बोला था, और कहता था कि जैसे उत्तरी अमेरिका है, अंडमान महाद्वीप है तथा पश्चिमी घाट है कि कुछ मामलों में जांच पड़ताल पर आधारित अनेक प्रमुख विवरण मॉस के उदाहरण के तौर पर प्रस्तुत किए। इन समाजों में उपहार अर्थव्यवस्था के तीन नैतिक उपहार अर्थव्यवस्था, ठीक है, उपहार अर्थव्यवस्था का मतलब होता है जिसमें गिफ्ट का भाई बहुत ज़्यादा लेन देन है। उसमें तीन नैतिक दायित्व हैं। तीन नैतिक दायित्व क्या? देना, प्राप्त करना और उपहार का विनिमय। भाई देना जो उपहार दिया जाता है, उपहार लिया जाता है, उसका विनिमय, खरीदना उपहार को, ठीक है। रोम, भारत, जर्मनी आदि देशों में प्राचीन अर्थव्यवस्था में वैधानिक कोड पाए जाते हैं। यानी कौन कौन से देश में, जैसे रोम है, भारत है, जर्मनी है आदि देशों में प्राचीन अर्थव्यवस्था के वैधानिक कोड पाए जाते हैं। मॉस मौस ने इनमें उपहार अर्थव्यवस्था के अस्तित्व का पता लगाया, यानी उपहार अर्थव्यवस्था यानी धर्म में जो दान धर्म किया जाता है उसको। इस आधार पर मौस ने दान धर्म का सिद्धांत का पता लगाया जो ब्राह्मण से संबंधित था। मैंने बोला था ना, ब्राह्मण जो दान धर्म लेते हैं ना, वो तो ब्राह्मणों से संबंधित है। भारत में उपहार आदान प्रदान का सिद्धांत महाभारत नामक काव्य से लिया गया। भाई महाभारत में भी तो दान बहुत ज़्यादा है, ठीक है। इस महाकाव्य में अनुशासन पर्व में उपहार और प्रथा तथा विशेष रूप से वर्णन है। इस आधार पर मौस ने वैदिक युग में उपहार के आदान प्रदान वाली अर्थव्यवस्था के अस्तित्व को स्वीकारा। कह रहे कि भारत में उपहार आदान प्रदान अर्थव्यवस्था का अस्तित्व था। क्या होता था भाई, ब्राह्मणों को बहुत ज़्यादा दान मिलता था ना, धर्म में बहुत ज़्यादा। अब मान लो किसी के यहाँ लड़का हुआ, लड़की हुआ, पूजा हुआ, घर बना, कोई मर गया, जी गया, कुछ भी हो गया, हर चीज़ में ब्राह्मणों को दान दिया जाता था। तो अर्थ वही था ना कि एक प्रकार की दान अर्थव्यवस्था कह सकती हो, ठीक है। ये अर्थव्यवस्था ऐसी इकोनॉमी चल रही है कि लोग दान एक दूसरे को दे रहे हैं, गिफ्ट दे, गिफ्ट नहीं दान इसको बोलना, ठीक है। गिफ्ट का मतलब होता है कि आज हमने दिया कल तुम दोगे, लेकिन दान में क्या होता है, ब्राह्मण को दान मिलता रहता है, ठीक है, और उस किसी को नहीं देता, ठीक है। वह महाभारत के असाधारण कुंभकारों की कहानी मानता है, ठीक है। जैसे उसने बताया आदिवासी समाजों की प्रचलित एक परंपरा है, ठीक है, जिसमें उपहार दिए जाते हैं, यह सामाजिक प्रतिष्ठा में वृद्धि के प्रतीक के रूप में नष्ट किए जाते हैं। मौस महाभारत में कौरव पांडवों के बीच हुए पासों के खेल में पोर्टलेट का भारतीय संस्करण मानता है। वह महाभारत में सैन्य महोत्सव का वर्णन करता है जिसमें द्रौपदी अपने पति को चुनती है। अभी ये भारत में किस प्रकार से चीज़ें थी। इस प्रकार आर्थिक धर्मशास्त्र का एक विचार प्रस्तुत करता है कि उपहार देने वालों का विस्तार होता है, अर्थात उपहार में व्यक्ति स्वयं को ही दे डालता है। इस अर्थ में उपहार देने वाला दूर नहीं जाता, बल्कि ऐसा कहा जाता है कि दान के रूप में जो कुछ जन्म में दिया वह दान देने वाला अगले जन्म में स्वयं प्राप्त होता है। कह रहे हैं कि भारत में जो दान दिया जाता है उसे कहता भाई कि आज आज के दिन हम दान करेंगे, अगले जन्म में हमें वो मिलेगा। ऐसा होता ना हमारे रिलीजन में माना जाता ना भाई आज अच्छे कर्म कर लो कल अच्छा जन्म मिलेगा, अच्छे सुख भोगोगे, इस प्रकार की चीज़ें हैं ना। तो वही करें, आज जो आ, इस जन्म में जो दिया है अगले जन्म में प्राप्त हो गए, नहीं आपने इस जन्म में जो दान धर्म किया है वो अगले धर्म में आपको आपको मिलेगा, इस प्रकार का माना जाता है, ठीक है। देखो इस प्रकार उपहार को स्वयं स्वयं को पुनरारोपित करता है, जैसा कि मौस लिख मौस लिखता है, देने वाला जितना देता है वह उसे वापस मिल जाता है, दान खत्म नहीं होता बल्कि वह चलता रहता है। यानी कह रहे हैं कि धर्म में क्या बोला कि देने वाला जितना देता है उसे वापस मिल जाता है। भाई इस जन्म में तुमने दान दिया, अगले जन्म में तुमने दान ले लिया, तो क्या है, चलता रहता है ना, कभी खत्म नहीं होता है। देने वाले को दिया हुआ और बढ़कर वापस मिलता है। जैसे शादी वादी में होता है ना, हमारे यहाँ पर तो बहुत होता है शादी वादी में, अगर किसी के यहाँ पर मान लो कि देने जाते हैं ना, क्या होता था जैसे हमारे यहाँ पर क्या होता है कि शादी में कुछ किसी के यहाँ पर जैसे लड़के की शादी है, ठीक है, लड़के की शादी में जैसे कुछ दे के आओ ना तो थोड़ा सा लौटा के देते हैं, ठीक है, वो उसी प्रकार का है। तो दान वो भी चलता है हमारे यहाँ पर, ये ऐसा होता है, ठीक है। तो ऐसे भी आप सबको पता होगा, जैसे शादी किसी के लड़के की शादी है, ठीक है, तुमने कुछ दिया है, ठीक है, तो वो वापस वो भी करते हैं कई बार, तो थोड़ा लौटा करके, मान लो तुमने सौ दिया तो उन्होंने एक सौ इक्यावन वापस कर दिया, ऐसा भी कई बार होता है। तो उसी प्रकार का क्या हमारी जो पूरी अर्थव्यवस्था भाई दान अर्थव्यवस्था, ठीक है, देखो बढ़ाकर वापस मिलता है, ठीक है। ऐसे भी बोलता है ना सूद समेत, भाई इस जन्म में कर्म कर लो अगले जन्म में मिलेगा, सूद समेत हमारे भर में भाई कि उसका ब्याज भी मिलता है, तो वो बढ़ा कर वापस मिलता है, ठीक है। किसी को भोजन देने का मतलब इस जन्म में दिया गया भोजन देने वाला भोजन विभिन्न रूपों में मात्राओं में अगले जन्म में प्राप्त होगा। बोला जाता है ना भाई इस जन्म में दान धर्म कर रहे हैं, खाना खिला रहे हैं लोगों को, अगले जन्म में प्राप्त करेंगे। लोग इसलिए कुएँ खुदवाते हैं, जो लोग पानी का स्रोत दान किए थे वह प्यास के जीवन बीमा की तरह मानते हैं। इसी प्रकार कपड़े, शीतल छाया, सोना, तपती धरती में सुरक्षा के लिए चप्पल दान दिया जाता था। यानी इन सभी चीज़ों का क्या होता था, दान दिया जाता था। यह वह सब इस जीवन के भविष्य के अन्य जीवनों वापस लिए जाए और वह भी बढ़ाकर। वह आगे तर्क देता है कि यह अर्थव्यवस्था नैतिक और आर्थिक रूप से नियंत्रित थी। यानी ये जो अर्थ दान अर्थव्यवस्था क्या जो भारत में थी, यह नैतिक और आर्थिक रूप से दोनों रूप से कंट्रोल होती थी, जिसमें किसी औपचारिक करार, लिखित दस्तावेज, बैंड आदि की आवश्यकता नहीं थी। यानी इसको कहीं पर लिखा नहीं जाता था। अब मान लो किसी को कोई दान दे रहा तो पर्ची पे लिख के नहीं देता था, जैसे आज सामान वामान मिलता है, ठीक है। इस प्रकार की चीज़ें की आवश्यकता नहीं थी। आज की बाजार मूलक अर्थव्यवस्था से यह व्यवस्था नि, नितांत भिन्न है। यानी आज जैसे मार्केट है उस तरह का नहीं, ये पूरी पूरी भिन्न अर्थव्यवस्था थी। बाजार मूलक अर्थव्यवस्था में चीज़ प्राप्त करने के लिए उसकी कीमत चुकानी पड़ती है। भाई आज बाजार में आप कुछ खरीदोगे तो उसका पैसा देना पड़ता है, पहले नहीं देना पड़ता था। भारत में जो दान अर्थव्यवस्था थी या जो दान धर्म में जो दान था उसमें ऐसा नहीं था, उसमें कीमत नहीं चुकानी पड़ती थी। आज भाई दान कर रहे हैं, कल सोचते अगले जन्म में भैया तुमको मिलेगा। इस प्रकार से चीज़ें चलती थी और बढ़ा हुआ मिलता था, सूद समेत लौटाया जाता था। उम्मीद है अब आपको औपचारिक अब आपको औपचारिकतावाद और तात्विकतावाद में अंतर समझ आ गया होगा। अपनी पुस्तक गिफ्ट एक्सचेंजर में मॉस ने औपचारिकतावाद और तात्विकतावाद के बीच छिड़ी बहस की सीमा को चिन्हित किया है। औपचारिकता सॉरी तात्विकतावाद विचारधारा का एक सबसे बड़ा योगदान यह है कि इसने पूंजी को वैश्विक अर्थव्यवस्था बनने चुने। यानी जो तात्विकतावाद है उसने क्या किया है, पूंजी को वैश्विक अर्थव्यवस्था बताने वाली चुनौती दी है। एशिया तथा अफ्रीका के विभिन्न समाजों में मौजूद पूर्व पूंजी अर्थव्यवस्था का अध्ययन करके तात्विकतावादियों ने यह साबित कर दिया कि पूंजीवादी अर्थव्यवस्था का विकल्प मौजूद है। ये जो कहते थे भाई कोई अर्थ पूंजीवादी अर्थव्यवस्था और कोई अर्थव्यवस्था हो ही नहीं सकती है, उन लोगों ने और भी अर्थव्यवस्था का पता लगाया। कार्ल पोलानी ने पारस्परिकता और पुनर्वितरित पर आधारित समाजवादी अर्थव्यवस्था वैकल्पिक रूप से प्रस्तावित किया, परंतु आर्थिक समाजवाद और नृविज्ञान के बीच बहस की अपनी सीमाएं हैं। जहां यह पुस्तक और सेवाओं के वितरण को केंद्र में रख करके चलती हैं, वहीं वस्तुओं और सेवाओं के उत्पादन के अर्थव्यवस्था के महत्व को नज़रअंदाज करती हैं। जबकि यह सच्चाई है कि उत्पादन एवं वितरण दोनों ही अर्थव्यवस्था, यानी उत्पादन और वितरण दोनों ही क्या है, अर्थव्यवस्था के अलग-अलग क्षेत्र हैं। यही कम, कमी कीमी मौस ने अर्थव्यवस्था उपहार संबंधी आदान प्रदान संबंधी विचारों को लेकर के उन्होंने भारत के लोकप्रिय महाकाव्य महाभारत से लिए। महाभारत में इस प्रकार की अर्थव्यवस्था थी ना, दान अर्थव्यवस्था भाई, ठीक है, आज मिल रहा है कल मिलेगा, आज भाई दान बहुत होता ना, हमें तो समाज में तो ये होता, गिफ्ट तो बहुत दिए जाते हैं, अब उसको गिफ्ट गिफ्ट का रूप लोग दे रहे हैं, लेकिन ये ज़्यादातर जो दान मिलता था किसको मिलता था, ब्राह्मणों को मिलता था, ठीक है। अगला है जैसे उपहार में आदान प्रदान की इन्होंने क्या कर रखी है, आलोचना कर रखी है, ठीक है। तो आलोचना भी थोड़ा सा देख लेते हैं, उपहार में आ, आ, आदान प्रदान की आलोचना देखिए। पहली बात तो यह है कि जिस उपहार मूलक अर्थव्यवस्था का विश्लेषण मौस ने किया वह भारत में अब मौजूद नहीं है भाई। अब भारत में ऐसी अर्थव्यवस्था नहीं, यानी अब हमारी इकोनॉमी ऐसी नहीं जैसे पहले थी भाई, दान की तरह पूरी चलती थी। तीन महत्वपूर्ण दायित्व जो मौस के अनुसार उपहार अर्थव्यवस्था में थे, दान देने का दायित्व, प्राप्त करने का दायित्व और पारस्परिकता का दायित्व। भारतीय संदर्भ में देने का दायित्व ब्राह्मणों के संदर्भ में अस्तित्व में नहीं है। अगर बात करें कि जैसे मौस कहता कि जो दान अर्थव्यवस्था थी उसमें तीन चीज़ें थी, एक तो दिया जाता था, एक लिया जाता था, ये सारी चीज़ें। लेकिन अगर भारत में अगर देखें तो ब्राह्मण जो है वह सिर्फ वो देने में नहीं है, वो सिर्फ दा, दान में देता नहीं है, दा, देने के प्राप्त अस्तित्व का नहीं है भाई, ठीक है। भारतीय संदर्भ में जो ब्राह्मण के संदर्भ में अस्तित्व में नहीं है। हाँ, ब्राह्मण को प्राप्त करने का दायित्व जरूर मिलता है, इसी प्रकार क्षत्रियों को प्राप्त करने का दायित्व ही नहीं है, केवल देने का दायित्व है। इस कारण पूरे प्रकरण में शूद्र पूरी तरह का गायब है, क्योंकि ब्राह्मण उसने उसने दान में पक्का खाना खा लेते नहीं। दायित्व वाली इस प्रथा से अछूत पूरी तरह गायब है। थॉमस ट्रेक्समन ने मौस पर टिप्पणी करते हैं, यानी दान अर्थव्यवस्था जो उपहार आदान प्रदान थी, जो दान अर्थव्यवस्था इसने मौस ने बता दिया था ना, इसकी लोगों ने आलोचना की, बोला कि भारत में ऐसा ही हो ही नहीं सकता। भाई क्यों नहीं हो सकता, बिल्कुल नहीं हो सकता भाई। तो ब्राह्मण तो भारत में सिर्फ लेते थे, ठीक है, क्षत्रिय सिर्फ देते थे, लेते नहीं थे। और दान में अगर हम बात करें तो कहीं पर जो शूद्र हैं, जो शेड्यूल कास्ट हैं, जो शेड्यूल ट्राई हैं, जो अन्य जाति हैं, तो इसमें कहीं हो ही नहीं सकती। तो ऐसा कैसी दान अर्थव्यवस्था थी, उसको तो इन्होंने क्या कर दिया, पूरे सिरे से इन्होंने जो ये बता रहा था दान अर्थव्यवस्था, इसको पूरी तरीके से इन लोगों ने डिनाई कर दिया, मना कर दिया है भैया है ही नहीं, झूठ बोल रहे हैं। महाभारत में पोटलैच की बात करें तो समझ में आएगा कि मौस क्या कहना चाहता है। लड़ाकू वर्ग जो दुश्मनी की भावना से भरे थे और प्रतिष्ठा की ग्रंथि से पीड़ित थे, वह पोष के खेल में उन्नत हुए, जिसमें उन्होंने स्वेच्छा से सब कुछ दांव लगा दिया। उन्होंने धन, विद्या प्रतियोगिताओं का आयोजन किया और राजकुमारियों के विवाह हेतु प्राप्त करने का आयोजन भी किया। वह धन को इकट्ठा करने में प्रतिष्ठा और शान का इतना अनुभव नहीं करते थे जितना इन प्रतियोगिताओं को जीने में। इस तरह हम देखते हैं कि लोकाचार पूरी तरीके से इनमें मौजूद है। पासों का खेल अथवा ऐसे ही अनेक प्रकार की अन्य प्रतियोगिताएँ जिसमें सब कुछ दांव पर लगा दिया जाता था और सब कुछ हार जाने की संभावना सन्निहित थी। ऐसी चीज़ों में में तो महाभारत के नायक पूरी तरह का लिप्त दिखाई देते हैं, परंतु दान प्रतियोगिता का आयोजन करने में अधिक से अधिक देकर विरोधी को हरा दिया जाए, वह रुचि लेते नहीं दिखते। इस दौर में नायकों में ऐसे नैतिक मापदंड भी दिखाई नहीं पड़ते जो प्रतियोगिताओं की तुलना में उच्चतर दिखते हैं। इनमें इनमें देने का दायित्व प्राप्त किया जा सकता है। इस दौर की योद्धाओं में से जो विशेषताएँ देखने को मिलती हैं उनमें क्षत्रिय धर्म सबसे ऊपर है। जैसे राजा किसी ऐसे प्रस्ताव को स्वीकार करने से साफ इनकार कर देते थे जो हीनता और दासता का प्रतीक हो। केवल ब्राह्मण ही उपहार स्वीकार करने का दायित्व निभाते थे। भाई केवल ब्राह्मण ही दान लेते थे, राजा तो कभी लेता नहीं था इस प्रकार की चीज़ें। दान देने और तथा पारस्परिक रूप से उपहार अथवा दान का आदान प्रदान की परंपरा ब्राह्मणों में नहीं नहीं थी। इस प्रकार महाभारत के अनुशासन पूर्व के अनुसार जिसमें दान देना इतना सौहार्दपूर्ण दिखाई देता है कि पाने वाला स्वयं ही दान कर रहा है, उसमें उसका व्यक्तित्व एक तरफ दिखाई पड़ता है। परंतु जो व्यक्ति दान लेता है जैसे ब्राह्मण, उसके अंदर बदले में कुछ देने की इच्छा दिखाई ही नहीं पड़ती। ऐसे में दान धर्म को अर्थव्यवस्था का आधार कैसे माना जा सकता है? यानी जो जो दान धर्म अर्थव्यवस्था इन्होंने बताया था, इसको इन्होंने क्या कर दिया भैया, डिनाई कर दिया है। तो भारत में हो ही नहीं सकता, क्योंकि ब्राह्मण तो सिर्फ लेता है, देता कभी है ही नहीं। क्षत्रिय तो दान देता है, लेता तो कभी है ही नहीं। और इसमें जो शूद्र हैं, जो शेड्यूल कास्ट, जो अन्य जो जातियां हैं, वो तो इसमें शामिल ही नहीं हैं। तो ऐसे कैसे भारत में जो धर्म के आधार पर अर्थव्यवस्था को जो बनाया है, यह बिल्कुल क्या है, इसको आधार ही नहीं माना जा सकता है, या बिल्कुल सिरे से खारिज है, सरासर इसको गलत साबित कर दिया। तो दान अर्थव्यवस्था या भारत में दान जो है अगर इसमें आएगा तो आप इसको अच्छे से डिटेल में अच्छे से लिखिएगा, ठीक है। तो इसमें जितना था आपके चैप्टर में, जो आपका चैप्टर था चैप्टर नंबर टू, लगभग लगभग ये आपका क्या हो गया, समाप्त हो गया। इसमें जो मैंने आपको बोला था क्या क्या आपको करना, इसमें मैं दोबारा दिखा देता हूँ। इसमें जो रहेगा देखिएगा, दोबारा मैं पढ़ देता हूँ क्या क्या इंपॉर्टेंट है। तीन चीज़ें मैंने आपको इसमें से बताया था जो आपको करके जाना है एग्जाम के में, ठीक है। यही तीन चीज़ें इस चैप्टर में से आ सकती हैं। दो चीज़ें तो भाई पक्का पढ़ के जाना है, इसको छोड़ना मत, ठीक है। पहला क्या है, औपचारिकतावाद, दूसरा है तात्विकतावाद। जैसे इसमें दिया गया 2.2 में औपचारिकतावाद, तात्विकतावाद, यही दोनों चीज़ें औपचारिकता तात्विकता को अच्छे से कंप्लीट कर लीजिए, ठीक है। और जो मैंने आपको अच्छे से भारत में जो दान पढ़ाया है इसको तो मैंने अच्छे से यहाँ पर बता दिया। तो इन दोनों चीज़ों को कर लीजिए, औपचारिकतावाद तात्विकतावाद, अच्छे एक क्वेश्चन तो कन्फर्म इससे आपके एग्जाम में आ ही जाएगा, ठीक है, इस चैप्टर में से। तो दूसरे चैप्टर में से एक क्वेश्चन जरूर आ जाएगा, तो पहले चैप्टर में से अगर इस प्रकार का दो क्वेश्चन आपका एग्जाम में अच्छे से हंड्रेड परसेंट हो ही जाएगा, ठीक है।